Hi friends, welcome to Archhiisworld. स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Archhiisworld में। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को Subscribe करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ Share करें। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। वीडियो देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि आज कौन सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर होने वाली है। तो जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझे, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे CHOCOLATE BROWNIE without oven. आप बहुत इजीली इसको अपने घर में कुक कर सकते हैं। खाने में इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है। बच्चे हो या बड़े हों, चॉकलेट की चीज़ें, चॉकलेट की डिशेस हर किसी को बेहद पसंद होती है। हम बिल्कुल भूल जाते हैं इससे कितनी कैलोरीज बढ़ रही है, बस जहाँ पे चॉकलेट दिखी हमारा मन फिसल जाता है। तो चलिए आज ऐसी ही बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बहुत ही कम समय में बनने वाली रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें रेसिपी को और मुझे फीडबैक दें कि आपको कैसी लगी है। काफ़ी इजी वे में मैं आपको ये केक बनाने की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप इसे काफ़ी इजीली बहुत ही कम समय में आराम से अपने घर में कुक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे बनाने में लगेगा आपको सिर्फ 20 मिनट। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आपको बनाने में लगेंगे सिर्फ 20 मिनट्स और खाने में अमे-, अमेजिंग फ्लेवर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लिए हमने ओरियो के 2 पैकेट चॉकलेट फ्लेवर के बिस्किट्स, देख सकते हैं आप जैसे। इसको सबसे पहले हमने पैकेट से निकाल लिया है और इसके बाद इन बिस्किट्स को हम खोलेंगे और इसके अंदर से क्रीम रिमूव करेंगे। क्रीम को हम केक बनाते वक्त यूज़ करेंगे। बीच में एक एक बिस्किट खोलेंगे और इसके अंदर से क्रीम जो है वो हम रिमूव करेंगे। एक बाउल के अंदर सारी क्रीम इकट्ठी कर लेंगे। ये देखें, इस तरीके से बिस्किट्स को ओपन करेंगे और इसके अंदर से हमने सारी क्रीम जो है वो रिमूव कर दी है। और अब हम इन बिस्किट्स का बनाएंगे पाउडर। तो इसको मिक्सी के अंदर डाल के बारीक ग्राइंड करेंगे और इसका काफ़ी बारीक सा पाउडर तैयार करेंगे। और ये देखिए, सारी क्रीम हमने बिस्कुट से अलग कर ली है। तो इसको हमने एक बाउल में रख दिया है और इसको फ्रिज के अंदर रख देंगे ताकि ये मेल्ट ना हो और एक केक बनाते वक्त इसका यूज़ करेंगे। ये देखिए, सारे बिस्किट्स हैं यहाँ पर। तो हमने इसका एक बारीक सा ये पाउडर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल बारीक इसका पाउडर बनाएंगे हम। इसके बाद इसके अंदर हमें ऐड करना है शुगर पाउडर। वो ऑप्शनल है, अगर आप नॉर्मल ऐसे ही खाना चाहते हैं तो ऐसे भी बना सकते हैं और अगर आप थोड़ा सा मीठा लवर हैं तो आप इसके अंदर शुगर ऐड कर सकते हैं। तो इसके अंदर मैंने ऐड किया है 3 टेबलस्पून शुगर पाउडर। ये brownie मैं मेरे ब्रदर के लिए बना रही हूँ, उससे मीठा ज़्यादा पसंद है तो उसके लिए मैंने इसके अंदर शुगर ऐड किया है। अगर मैं अपने लिए बनाती पर्सनली तो मैं ये शुगर जो है इसके अंदर स्किप कर देती। इसके अंदर मैंने डाला है आधा चम्मच बेकिंग सोडा।
आप देख सकते हैं, इसको अच्छी तरीके से पहले स्पून की हेल्प से मिला लेंगे और इसके बाद इसको गुनगुने दूध की हेल्प से इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे। इसमें हमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ बिस्किट चाहिए, दूध चाहिए, शुगर पाउडर ऑप्शनल है और थोड़ा सा बेकिंग सोडा। ये देखें, दूध गुनगुना होना चाहिए। अब स्पून की हेल्प से इसको अच्छी तरीके से मिला लें। थोड़ा थोड़ा करके दूध इसके अंदर ऐड करें। फ्रेंड्स, खाने में इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है, आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा सा दूध इसके अंदर हम ऐड करेंगे और इसको स्पून की हेल्प से मिलाते जाएंगे और एक इसका फाइन सा बैटर तैयार करेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी रिबन कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ताकि अच्छी तरीके से बेक हो, ये कच्चा ना रहे। मैं भी आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हम इसको चेक करेंगे कि हमारा बैटर जो है वो स्मूथ बना है या नहीं बना। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मेक श्योर कि सबको पसंद आने वाली है और हर कोई आपकी तारीफ़ करने वाला है। तो आप काफ़ी इजीली इसको बना सकते हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े, हर कोई इसको बहुत ही चाव के साथ खाने वाला है। तो बिस्कुट का फ्लेवर ना रहे हमारी brownie के अंदर, तो इसको दूर करने के लिए मैं आपको एक सीक्रेट बता रही हूँ। हम लेंगे दो चम्मच दूध और उसके अंदर एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, उसको अच्छी तरीके से मिला के और उसको इस बैटर के अंदर ऐड कर देंगे। ये बैटर के अंदर से बिस्किट की जो स्मेल है ना वो बिल्कुल ख़त्म कर देगा और बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि ये जो हमने brownie है वो घर में ही बेक की है। तो इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे। आप देख सकते हैं इसके कलर में चेंज आ रहा है, इसका कलर डार्क हो रहा है। चार से पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरीके का टेक्सचर आएगा इसका। अब यहाँ पर इस वक्त हम लेंगे चार चम्मच दूध और उसके अंदर हम लेंगे पचास ग्राम बटर। उसके दूध के अंदर उस बटर को मेल्ट करेंगे और उस दूध को इसके अंदर हम ऐड करेंगे। ये देखिए, और उसके बाद स्पून की हेल्प से फिर से मिलाएंगे इसको। इससे बहुत ही स्पॉन्जी और क्रीमी सा इसका टेक्सचर आता है जो मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो आप इसे ज़रूर ऐड करें और इसी वक्त इसको ऐड करना है। ये देखें, तीन से चार मिनट इसको और मिलाएंगे हम और इसका फाइन सा बैटर तैयार हो जाएगा। खाने का मन कर रहा है ना देख के, बिल्कुल मुंह में पानी आ रहा है। तो देर किस बात की, आप भी ट्राई करें। ये देखें, तीन से चार मिनट हमने इसको स्पून की हेल्प से फिर से एक ही डायरेक्शन में फेंटा है और उसके बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक जो है वो आया है। आप देख सकते हैं।
ये देखिए, बैटर जो है वो हमारा बिल्कुल सही बना है या नहीं बना, वो चेक करने के लिए अगर हम स्पून की हेल्प से इस तरीके से इस बैटर को गिराएँगे तो ये रिबन की शेप में नीचे गिरेगा। इसको रिबन कंसिस्टेंसी बोलते हैं। अगर इस तरीके से आपका जो बैटर है वो दिख रहा है, नज़र आ रहा है, तो it means कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए इसको बेक करने के लिए तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने गैस ऑन कर दी है फुल फ्लेम और उसके ऊपर रखी है कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर हमने रखा है स्टैंड और पानी ऐड किया है। स्टैंड की ऊंचाई तक हमने पानी ऐड किया है। दूसरी तरफ हम केक बेक करने के लिए मोल्ड तैयार करते हैं। इसके अंदर हमने बटर लगाया है। बटर लगाने के बाद बटर पेपर लगाइए आप, अदरवाइज़ अगर बटर पेपर नहीं है तो आप आटा या मैदा किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं और एक्स्ट्रा जो भी आटा या मैदा है वो उसे मोल्ड से बाहर निकाल लेंगे। और एक लेयर पूरा केक का बैटर आपको इसके अंदर नहीं डालना है, उसका आधा फिफ्टी परसेंट डालना है। ये देखिए हमने मोल्ड के अंदर इस बैटर को डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से टैप टैप करते हुए चारों तरफ फैला लेंगे। पहले स्पून की हेल्प से फैलाएंगे, उसके बाद इस मोल्ड को टैप टैप करते हुए चारों तरफ से जो भी शेप है आपके मोल्ड की, चाहे वो स्क्वायर हो या राउंड हो या हार्ट शेप हो, उसको पूरी वो शेप इसके अंदर आनी चाहिए। ये देखिए राउंड शेप है तो मैंने पूरा जो बैटर है वो अच्छी तरीके से टैप टैप करके फैला लिया है और इसको अब वहाँ पे कढ़ाई के अंदर रख देंगे और सात से आठ मिनट तक इसको बेक होने देंगे ढक के। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान और यमी रेसिपी है, तो आप एक बार तो ज़रूर इसे ट्राई करें। ये देखिए पाँच से सात मिनट के बाद कुछ इस तरीके का लुक आया है इसका। इसके बाद गैस की फ्लेम यहाँ पे हम स्लो कर देंगे बिल्कुल, और जो हमने क्रीम निकाल के रखी थी बिस्किट्स के अंदर से, वो सारी जो है इसके ऊपर एक लेयर उसकी बना देंगे। ये देखिए चारों तरफ बिल्कुल कोई भी हिस्सा इसका ब्राउन कलर का नहीं नज़र आना चाहिए, पूरा इसके ऊपर हम ये क्रीम की लेयर जो है वो बिछा देंगे। सॉरी फॉर that कि यहाँ पे थोड़ी सी पिक्स आपको ब्लर नज़र आ रही होंगी धुएं की वजह से, तो प्लीज़ don't mind, थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि गैस अगर मैं ऑफ़ कर दूँगी तो फिर इसको दोबारा से गर्म होने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने चारों तरफ इसके क्रीम जो है वो फैला दी है अच्छी तरीके से, और इसके बाद इसके ऊपर हमने जो फिफ्टी परसेंट बैटर बचा के रखा हुआ था वो लगाएंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से फैल चुकी है। तो अब हम यहाँ पर बैटर जो है वो चारों तरफ फैला देंगे और अच्छी तरीके से इस क्रीम को कवर कर देंगे। कवर करने के बाद इसको फिर से ढक के हम बेक करेंगे सात से आठ मिनट। टोटल पंद्रह मिनट का वक्त लगेगा इसको बनने में और पाँच मिनट इसकी प्रिपरेशन करने में। तो इसको ढक के पकाएंगे और इस बार जो हम ढकेंगे तो जो हमारी प्लेट है इसको ढकने वाली, इसको टॉवल से कवर कर देंगे ताकि इसकी जो भी स्टीम है वो इस कढ़ाई से बाहर ना निकले और अच्छी तरीके से ये बेक हो जाए। ये देखें, अच्छी तरीके से चारों तरफ इस क्रीम को कवर करेंगे। ये देखें, बिल्कुल अच्छी तरीके से कवर हो चुका है, क्रीम कहीं से भी नज़र नहीं आ रही। तो अब हम इसके ऊपर रख देंगे प्लेट टॉवल से ढक के। और सात से आठ मिनट के बाद कुछ इस तरीके का टेक्सचर आया, आप देख सकते हैं कितना यमी टेक्सचर है इसका। तो अब इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे हम पाँच से सात मिनट तक ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद इस मोल्ड को हम प्लेट के ऊपर उल्टा करके और ये केक जो है वो बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बेक हुआ है। इसके ये देखें, ठंडा होने के बाद कुछ इस तरीके का लुक आया है इसका। इसके बाद इसके ऊपर हम डालेंगे हर्शी सिरप और इसको पूरा कवर कर देंगे सिरप से। सिरप जो है वो इसका फ्लेवर और टेस्ट और कई गुना बढ़ा देगा। और जब हम इसे कट करेंगे ना तो क्रीमी लेयर जो इसका आता है और जो मुंह में जो घुलता है वो अमेजिंग है गाइस, अमेजिंग है। तो प्लीज़ आप एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखें, सिरप को अच्छी तरीके से स्पून की हेल्प से इसके चारों तरफ फैला देना है। और इसके बाद इसको हम रखेंगे 40 से 45 मिनट के लिए फ्रिज के अंदर, ताकि अच्छी तरीके से सेट हो जाए ये। आप देख सकते हैं स्पून की हेल्प से मैंने इसको फैला दिया है और अब इसको रखूँगी मैं फ्रिज के अंदर। फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जितना ज़्यादा हो सके मेरी वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe करें ताकि आपको मेरे आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए और आप मेरी आप किसी भी रेसिपी को मिस ना करें। ये देखिए, 45 मिनट के बाद जब मैंने फ्रिज के अंदर से केक को बाहर निकाला है तो कुछ इस तरीके का टेक्सचर है उसका, लुक है उसका। जितना भी सिरप उसके अंदर एब्जॉर्ब होना था वो सब हो चुका है। तो बस अब देरी किस बात की, अब सिर्फ हमें इसे कट करना है और खाना है। तो आ जाए आप भी। ये देखिए, जब हम इसके अंदर कट करेंगे ना और इसका जो हमने क्रीम अंदर ऐड की थी और दूध के साथ जो बटर ऐड किया था ना, तो उसका जो एक क्रीमी और बटरी सा टेस्ट मुंह में आएगा वो माइंड ब्लोइंग टेस्ट है। अब कोई भी काफ़ी इजीली इस रेसिपी को कुक कर सकता है। कोई नहीं बोलेगा कि मुझे brownie बनाना नहीं आता या मुझे चॉकलेट केक बनाना नहीं आता। आप काफ़ी इजीली बहुत ही कम समय में अपने घर में बना सकते हैं, खा सकते हैं और अपने फ्रेंड सर्कल में, फैमिली में खिला सकते हैं। अगर बर्थडे है तो ज़रूरी नहीं है कि आप बाहर से केक लेकर आएँ, आप घर में कुक कर सकते हैं। तो अगली बार जिसका भी बर्थडे आने वाला है ना घर में, तो केक आपको खुद ही बनाना है। ये देखें, आ जाएं, खा के बताएं कैसी बनी है।
मैंने तो टेस्ट कर लिया, बहुत ही माइंड ब्लोइंग टेस्ट है इसका, यमी टेस्ट है, बस मुंह में जाता ही घुल जाता है। तो आप जब इसको ट्राई करेंगे ना घर में तो मुझे फीडबैक ज़रूर दें। मैंने बहुत ही इजी मेथड शेयर किया है आप लोगों के साथ, ताकि आप आराम से इसको बना सकें। ना इसमें समय लगेगा, ना इसमें ओवन है, एगलेस है। जो वेजिटेरियन लोग हैं वो भी इसको काफ़ी इजीली बना सकते हैं और खा सकते हैं, केक का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर एक नई और बहुत ही प्यारी और यम्मी सी रेसिपी के साथ। तब तक wait and watch. Yummy yummy Archhiisworld.